सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे भाई Rail Vikas Nigam Ltd को लेकर, जिसे RVNL के नाम से जानते हो। तो रेल विकास में आपने देखा होगा, अभी हमारे कल की वीडियो में आपको बोला था कि देखो कल भी आपने देखा होगा स्टॉक में तेजी बनी, फिर प्रॉफिट बुकिंग की वजह से स्टॉक क्रैक होते हुए नजर आया। और कल भी आपको पता थोड़ा बहुत स्टॉक अप जाने के बाद फिर डाउन आएगा, और वही सेम देखने को मिला है, थोड़ा सा अप गया सुबह, उसके बाद फिर डाउन। तो यहाँ पर जो स्टॉक है ये अप डाउन अप डाउन कर रहा है, यानी कि कंसोलिडेशन जोन में अभी के टाइम। और इस करंट मौके के ऊपर बहुत से निवेशकों के कमेंट आ रहे हैं आखिरकार क्या करें क्या नहीं, ठीक है। दूसरी तरफ आप लोग देखोगे जो इरकॉन इंटरनेशनल है या फिर आपको देखने को मिल रही है हमारी IRFC, इन दोनों कंपनी के ऊपर फाइन भी लगाया गया है। NSE और BSE दोनों एक्सचेंजेस ने 5 लाख प्लस का, I think 5,32,000 है, यही कोई समथिंग है। तो ये उनके ऊपर फाइन लगा है, और फाइन क्यों लगा है वो आपको बताएंगे भी उन्हीं की वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में जो इरकॉन इंटरनेशनल और जो IRFC पे डालते हैं। तो चलिए इसमें डिस्कस करेंगे अभी कल के क्या कुछ मोमेंटम स्टॉक के बन सकते हैं, क्या यहाँ से ये स्टॉक जो अभी ऊपर में 200 प्लस के लेवल दिखा पाएगा या फिर स्टॉक नीचे में 150 के लेवल दिखाएगा। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। उसके साथ साथ जो वॉल्यूम आज आई है 1 करोड़ 11 लाख के करीब वॉल्यूम आई और स्टॉक 0.66% के करीब टूटते हुए नजर आया और 165.80 के भाव में क्लोजिंग लिए। तो चलिए देख लेते हुए डाटा वगैरह कैसे, और अभी के टाइम जो इसका MFI जो वॉल्यूम को डिफाइन करते हैं थोड़ा सा हाई जो ओवरबॉट जोन में पहुंचा हुआ, लेकिन RSI बिल्कुल ठीक रेंज में है। तो चलिए अब देख लेते हैं डाटा और इसका चार्ट। तो यहाँ पर अगर बात करें डाटा की तो प्रीवियस क्लोजिंग थी वन सिक्सटी सिक्स रुपये नाइन्टी पैसे, ओपन हुआ वन सिक्सटी सेवन सिक्सटी पैसे, यानी ओपन गैप अप। फिर जो स्टॉक है वो एक सौ सड़सठ रुपये नब्बे पैसे का हाई लगा है, उसके बाद जो लो है वो एक सौ तिरसठ रुपये सत्तर पैसे, क्लोजिंग हुई है एक सौ पैंसठ रुपये अस्सी पैसे, यानी नीचे के भाव से स्टॉक फिर से रिकवरी ली है 2 रुपये के आसपास। तो स्टॉक जो है अभी अप डाउन अप डाउन यही मोमेंटम सभी रेलवे स्टॉक्स में हमें देखने को मिल रहे हैं अभी के टाइम। तो चलिए डाटा अगर बात करें तो यहाँ पर देखोगे उन्नीस हज़ार सतानवे क्वान्टिटी का एक जो बाय ऑर्डर है वो हमें देखने को मिल रहा है। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात की जाए तो लगभग 32% के करीब, बत्तीस साढ़े बत्तीस परसेंट के करीब डिलीवरी उठी है, तो 30% प्लस डिलीवरी उठी है, ठीक बात है। तो चलिए अब देख लेते हैं इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी RVNL के चांसेस हैं फिर से अप जाने के, ठीक है। एक आधी आपको पता है अभी अच्छी खबर आई तो स्टॉक में मोमेंटम बन सकते हैं। और अभी के टाइम जो स्टॉक है वो सपोर्ट ले रहा है बार बार, आप लोग देखोगे किस लेवल के आसपास, जो कि है एक सौ तिरसठ रुपये पैंसठ पैसे के आसपास। यहाँ पर भी आपने देखा होगा अभी ये जो इसका रेजिस्टेंस बना हुआ था, यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, और आज फिर से जो है सपोर्ट लेते हुए नजर आया इसी भाव में। तो देखो एक सौ तिरसठ पैंतालीस का सपोर्ट जरूर बन रहा है, लेकिन जो आपको नीचे में सपोर्ट पकड़ के चलना चाहिए वो है एक सौ तिरसठ रुपये, सॉरी एक सौ इकसठ रुपये के आसपास, या फिर जो अच्छा खासा सपोर्ट है इसके एक सौ अट्ठावन के आसपास का, ये पकड़ के चलना चाहिए, ठीक है। और इसके जो ऊपर में टारगेट है वो देखो भाई, सीधी सिंपल सी बात है, स्टॉक यहाँ से आपको अप मूवमेंट अच्छे खासे दिखाएगा और 174 तक जाने के इसके चांसेस हैं ऊपर में, ठीक है। और उसके बाद जो स्टॉक है वो आपको जो अपने हाई से टूटा था 199 यानी दो सौ रुपये के आसपास, वहाँ तक के भी मूवमेंट दिखा सकते हैं, वो रहेंगे अभी क्वार्टर थ्री तक, ठीक है। क्वार्टर थ्री तक जो मूवमेंट्स है ऊपर में वो हमें आते हुए नज़र आ सकते हैं, लेकिन अभी के टाइम सपोर्ट के ऊपर बने रही है जो कि आपको एक सौ अट्ठावन के आसपास का दिखाई दे रहा है। अगर स्टॉक थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करता है, थोड़ा बहुत डाउन आता है, तो घबराने का तो नहीं है अभी। देखो अगर कंपनी अच्छी हो, जिसके ऊपर विश्वास हो, वहाँ पर कभी नहीं घबराते, तो इसके ऊपर हम विश्वास कर सकते हैं। कंपनी भी अच्छी रेलवे सेक्टर की कंपनी है, जो रेलवे सेक्टर में अभी के टाइम पैसा लगा रहा है ना, अभी से कोई भी हो, उनका पैसा यहाँ पर बनेगा, ठीक है। और लॉन्ग टर्म निवेश करना चाहिए, नहीं कि आपको जो अभी देखो शॉर्ट टर्म हो गया, इंट्राडे वगैरह हो गया। अगर आपको थोड़ा बहुत चार्ट का ज्ञान है, अगर आप लोग रिस्क और जो ना अभी रिवार्ड के बारे में थोड़ा बहुत समझ जाओगे, ऐसा नहीं है कि हम लोग जो ना अभी एंट्री लेते हैं इंट्राडे के लिए तो वो जो ना अभी सारे प्रॉफिट्स के लिए होती है। वहाँ पर स्टॉप लॉस किस लिए लगाया जाता है, ताकि अगर लॉस हो तो वो लॉस हमारा कम से कम हो। इसीलिए बोलता हूँ अगर ट्रेडिंग करते हो तो आपको चार्ट का ज्ञान है या फिर आपको जो ना अभी इसके स्ट्रेटेजी का ज्ञान रहेगा तो वो बेस्ट रहेगा, या फिर न्यूज़ों के ऊपर आपकी नज़र रहेगी, इंट्राडे वगैरह शॉर्ट टर्म वगैरह बेस्ट है। अदरवाइज लॉन्ग टर्म निवेश सबसे बेस्ट है I think, ठीक है। और वो सेक्टर्स के अंदर पैसा लगाइए जिनके आगे ग्रो होने के चांसेस है। तो चार सेक्टर आपको मैंने पहले भी बताए हैं, एक तो railway sector, pharma sector and power sector, इसके साथ साथ डिफेंस सेक्टर। तो चार सेक्टर आगे भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देगा, ठीक है, डटने वाला नहीं है ये। फार्मा सेक्टर कभी नहीं डटेगा, आपको पता है। उसके बाद पावर सेक्टर कभी नहीं टूटेगा, ठीक है। उसके साथ साथ आप लोग देखोगे पावर सेक्टर वो चूज कीजिए जो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रही है कंपनियां। अगले तीन चार सालों में बहुत खतरनाक इसका जो बबल है वो आप लोग देखोगे। रेलवे सेक्टर, डिफेंस सेक्टर है, दबने का नाम ही नहीं है, ठीक है। और आगे भी इन सेक्टर्स में तेजी बरकरार रहेगी। तो 2030 तक भी आप लोग इन कंपनियों में निवेश करते हो, अच्छी कंपनियां चूज करके इन चारों सेक्टर में, तो ज़बरदस्त पैसा बनने की संभावना है पूरा का पूरा। I hope आपके सारे डाउट दूर होंगे स्टॉक्स को लेकर। फिर भी कुछ भी पूछना हो कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना, ताकि इस स्टॉक के रिगार्डिंग कोई अपडेट आपसे मिस ना हो। Thank you for watching the video.